हेलो एवरीवन, आज की इस video me hm बात करने वाले हैं Meftal Spas Tablet के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल पेट से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ और भी बहुत से पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल करते हैं। तो आज के इस video me hm यही बात करने वाले हैं Meftal Spas Tablet के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है और यह कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, क्या डोज है, क्या नुकसान है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस video में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Meftal Spas Tablet, जो कि दस टैबलेट की पैकिंग होती है, ब्लू क्रॉस कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है और यह पैंतीस से चालीस रुपए की प्राइस में एक स्ट्रिप का यह मेडिसिन मिल जाता है। यह हमने बेसिक डिटेल के बारे में जाना Meftal Spas Tablet के बारे में। बात करते हैं मेफ्टल स्पास में क्या क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन है। डाइक्लोमाइन हाइड्रोक्लोराइड जो कि दस एम जी है और मेफेनामिक एसिड ढाई सौ एम जी है। इन दोनों का क्या वर्क है और यह क्या चीज़ें हैं, तो मेफेनामिक एसिड जो कि एक तरह का non steroid anti inflammatory drugs है, जो कि बहुत तरह के दर्दों को और सूजन की समस्याओं को दूर करने के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ यह अर्थराइटिस के पर्पज़ में भी काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके अलावा दांत में दर्द होना, इसके अलावा किसी भी तरह का सर्जरी होने के बाद पेन होना, ऑस्टियोआर्थराइटिस के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ पीरियड्स के दौरान पेड़ों में या पेट में दर्द होना, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फायदेमंद होता है। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर पीरियड्स से जुड़ी प्रॉब्लम्स, पीरियड्स के दौरान दर्द होना, पेट में दर्द होना, उन सभी कंडीशनों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ बात करें डाइक्लोमाइन, जो कि एक तरह का एंटी कोलिनर्जिक मेडिसिन है, जो कि इसका इस्तेमाल गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक और यूरिनरी ट्रैक से जुड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं तो उनमें यह दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसका इस्तेमाल इन्फेंटाइल कॉलिक पेन होना, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, इसके साथ ही साथ यूरिन से जुड़ी समस्या होती है, यूरिन करते वक्त दर्द होना, तो उन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल करते हैं, जो कि डाइक्लोमाइन एक तरह का एंटी स्पास्मोडिक ग्रुप से रिलेटेड मेडिसिन है। ओवरऑल बात करें मेफ्टल स्पास का कौन कौन से पर्पजों में इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका इस्तेमाल पेट से जुड़ी जो प्रॉब्लम्स होना, पेड़ों में दर्द होना, इसके साथ ही साथ पीरियड्स के दौरान पेट में या पेड़ों में दर्द होना, तो उन सभी कंडीशनों में यह आराम देने में काफ़ी फायदेमंद होता है। बात करें इसकी डोज क्या है, तो डोज आपकी डिपेंड करती है कि आपकी प्रॉब्लम क्या है और आप मेडिसिन को किस स्टेज पर लेना चाहते हैं, क्या आपकी कंडीशन क्रिटिकल कंडीशन है, तो उन सभी पर डिपेंड करता है कि आपकी डोज कितनी होनी चाहिए। नॉर्मली इसे दिन में एक से दो बार इस्तेमाल किया जाता है। इस मेडिसिन के साथ एंटासिड मेडिसिन भी साथ में लेते हैं तो काफ़ी अच्छा बेनिफिट देखने को मिलता है। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, तो इसका किसी भी तरह कोई नुकसान देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो नॉर्मल स्टेज पे वॉमिटिंग, सर में दर्द, मुंह का सूखना, बहुत ज़्यादा प्यास लगना, बहुत ज़्यादा नींद आना, डायरिया हो जाना, इस तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती है। इस तरह का आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। बात करें किसे नहीं लेना है या लेने से पहले सलाह जरूर लीजिए। अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किडनी पेशेंट हैं, बीपी पेशेंट, शुगर पेशेंट, इस तरह के कोई भी क्रिटिकल कंडीशन में आपको कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में डॉक्टर से सलाह लीजिए, उसके बाद ही इस्तेमाल करें, नहीं तो आप इसे इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की देख रेख जरूर रखें। तो यही था Meftal Spas Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो।